गरीब आलू के पराठे वाली भरतपुर नाम के एक गांव में सिमा बहुत गरीब लड़की थी वह अपनी मा के साथ एक छोटी सी कुटिया में रहती थी उसके पिता उसकी मा और सिमा को अकेला छोड़कर शहर में नौकरी का कहकर चले गए थे मा पिता जी कहा है वह कब आएंगे बहुत दिन हो गए वह तो हमसे कहकर गए थे कि जल्दी वापस आ जाओंगा फिर अभी तक क्यों नहीं आए हाँ बेटा मुझे भी यही चिंता रहती है लेकिन बेटा हमारे पास उनका कुछ पता नहीं है कि वह कहा गए है पर हम कब तक पिता जी का इंतजार करते रहेंगे क्यों न हम शहर चले हाँ बेटा तुम सही कह रही हो हमारे पास राशन भी खत्म हो गया है और पैसे भी बहुत कम बचे हैं हम कल ही सुबह शहर चलेंगे तुम्हारे पिता जी को ढूणने लेकिन उसके पहले में पास में चाचा जी से इस बारे में बात कराती हूं वो पास में ही सरपंच रहते थे जो बहुत समझदार थे गाउव के लोग उन्हें चाचा जी कहते थे उनके पास बात करने जाती है चाचा जी अरे बेटा तुम यहां केसे है चाचा जी मुझे बताना था कि मैं और मेरी बेटी मेरे पती को ढूणने शहर जा रहे हैं बहुत दिन हो गए वह भी नहीं आये और हमारे राशन के लिए पैसे भी खत्म हो गए है लेकिन बेटा तुम इतने बड़े शहर में उसे ढूणड अड्रस है? अड्रस तो नहीं है लेकिन फिर में क्या करूँ मेरी बेटी की पढ़ाई का खर्च भी नहीं है न खाने के लिए पैसे बचे है लेकिन चाचा जी में क्या काम करो? और काम शुरू करने के लिए पैसे कहां से लाओ? अभी तुम मुझसे ले लो और बाद में जब तुम्हारा काम हो जाए तब लोटा देना। धन्यवाद चाचा जी, आप सही कह रहे हूं, अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि हम शहर जाकर रह पाए। मुझे आलू के पराठे बहुत अच्छे से बनाने आते हैं, जरूर बाकी लोगों को भी पसंद आएंगे, मैं उसका ही ठेला लगा लेती हूं और आपके पैसे भी मैं जल्दी ही वापस कर दूँगी। सीमा की मा घर जाकर उसे सारी बात बताती हैं और यही रहने के लिए समझाती है। ठीक है मा, हम यही रहकर ठेला लगाएंगे, उसमें मैं भी आपकी मदद करूँगी। ठीक है बेटा, अब मैं बाजार से सामान ले आती हूं। सीमा की मा सरपंच के दिये हुए पैसों से बाजार से आलू के पराठे के लिए सामान ले आती है। घर आकर दोनों कल के ठेले के लिए तैयारियां शुरू कर देती है। अगले दिन सुभह ही सीमा और उसकी मा ठेला लगा लेती है। पहले ही दिन से ठेले पर ग्राहकी शुर ऐसे ही रोज सीमा और उसकी मा ठेला लगाने लगी और उनकी ग्राहकी भी बढ़ते गई सरपंजी की मदद से हमने हमारा ठेला लगाना शुरू करा था अब हमारी इतनी कमाई हो गई है तो मैं उनके पैसे भी वापिस दे आती हूँ उधर शहर से सीमा के पिताजी भी वापिस गांव आ रहे होते हैं पता नहीं मेरे शहर जाने के बाद सीमा और उसकी मा केसे रह रहे होंगे मुझे इतने दिन हो गए शहर गए हुए लेकिन अभी तक कोई अच्छी नौकरी नहीं मिली अब तो मेरे पास भी पैसे नहीं है मैं घर जाकर उन दोनों से क्या कहूंगा और खाने पीने का खर्च भी कहां से ला कर दूँगा अरे राजेश, तुम यहां कैसे? तुम तो शहर गए थे ना, नौकरी करने वापिस कब आए? अरे भाई, वही से आ रहा हूँ ठेला लगाना है, चालू करा है बहुत दिनों से वह वही ठेला लगा रही है और उनकी कमाई भी बहुत अच्छी होने लगी है लेकिन हर दिन वो दोनों बस तुम्हारा इंतजार करती रहती है तुम्हें देख कर वो बहुत खुश हो जाएंगी क्या तुम सच कह रहे हो, तुमने तो ये बता कर मेरी चिंता दूर कर दी मैं अभी जा कर उन दोनों से मिलता हूँ सीमा बेटा अरे पिताजी, मा देखो पिताजी वापस आ गए इतने दिन से आप कहां थे? हमें आपकी बहुत चिंता हो रही थी मन में ना जाने कैसे केसे खयाल आ रहे थे हमने बहुत कोशिश की कहीं से आपकी जानकारी लेने की लेकिन कहीं से कुछ खबर नहीं मिली हमारे पास राशन के लिए भी पैसे खतम हो गए थे सीमा के स्कूल की फीस के लिए भी पैसे नहीं थे तो उसको भी स्कूल से निकाल दिया था तभी से मैंने आलू के पराठे का ठेला लगाना चालू करा मुझे भी शहर में तुम दोनों की बहुत चिंता हो रही थी वहां में काम की तलाश में इधर उधर भटक रहा था लेकिन कहीं कुछ काम नहीं मिला कहीं काम मिला तो वो पैसे वहां रहने में खर्च हो गए लेकिन तुम्हारे पास ठेला लगाने के पैसे कहां से आए? कहीं से तुम्हारी कोई खबर नहीं मिल रही थी और हमारे पास राशन भी नहीं बचा था इसलिए में और सिमा तुम्हें ढूंडने शहर आ रहे थे वही बात करने में चचा जी के पास गई तो उन्होंने मुझे समझाया और ठेला लगाने के लिए पैसे दिये थे और आप चिंता मत करिए यहां हमारे पराठे के ठेले पर अच्छी ग्राहकी होने लगी है अच्छा हुआ, आप भी आ गए अब हम सब मिलकर ठेला लगाएंगे और एक साथ रहेंगे अच्छा, फिर तो मुझे अभी ही चाचा जी के पास जाकर उनका धन्यवाद करना चाहिए अगर वो तुम्हें सलाह नहीं देते और ठेला लगाने के लिए भी पैसे नहीं देते तो ना जाने क्या हो जाता आप इतनी दूर से आए हैं, पहले कुछ खाली जीए, फिर हम दोनों चाचा जी के पास चलते हैं चाचा जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मेरे शहर जाने के बाद आपने मेरे परिवार की इतनी मदद की अगर आप इन्हें शहर आने से नहीं रोकते तो पता नहीं में इन दोनों से केसे मिलता सीमा को स्कूल भेजने के बाद वह दोनों मिलकर ठेला लगाने लगे और अच्छी कमाई करने लगे